Hello students, myself Arpana Gupta, computer teacher, Meritorious School Mohali. बेटा लास्ट लेक्चर में हमने स्ट्रिंग के बारे में पढ़ा था, तो आज हम देखेंगे कि स्ट्रिंग को हम कैसे रीड कर सकते हैं, मींस कैसे स्ट्रिंग में इनपुट कर सकते हैं। तो स्ट्रिंग में इनपुट करने के लिए हमारे पास दो मेन फंक्शन हैं, एक तो स्कैनएफ है, एक गेट्स है। स्कैनएफ तो आपने ऑलरेडी पढ़ा ही हुआ है, इसमें आप किसी भी तरह के डाटा को इनपुट कर सकते हो, चाहे वो इंटीजर है, फ्लोट है, करेक्टर है। तो इसमें हम इनपुट कैसे करेंगे, तो आपने वैसे लिया एक करेक्टर एरे लिया, enter your string. Scanf में अगर आपने यहाँ पे स्ट्रिंग फॉर्मेट आप क्या लोगे, परसेंट एस, जैसे आप पहले परसेंट डी एफ लेते थे, अब स्ट्रिंग के लिए क्या आएगा, परसेंट एस, और उसको फिर क्या करवाओगे, प्रिंट करवाओगे। लेकिन इसमें क्या होता है कि जब आप आउटपुट के टाइम वहाँ पे एंटर your string में यहाँ पे गुड मॉर्निंग लिखा आपने, इनपुट दिया, तो कंप्यूटर सिर्फ क्या प्रिंट करवाएगा, गुड वर्ड करवाएगा। क्योंकि इसमें क्या होता है कि अगर आप एक वर्ड के बाद स्पेस दे देते हो तो स्कैनएफ उसको रीड ही नहीं करता, ये मल्टी वर्ड को रीड नहीं करता, मीन्स एक वर्ड के बाद स्पेस को ये लेता ही नहीं, उसको एंड ऑफ स्ट्रिंग समझ लेता है। मतलब इसमें मल्टी वर्ड्स को आप ले ही नहीं सकते। तो फिर इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए तो कौन सा फंक्शन बनाया गया, गेट्स। ठीक है, तो गेट्स फंक्शन में क्या है, ये आपके मल्टी वर्ड्स को रीड कर सकता है। तो सेम ही एग्जाम्पल है, बस आपने स्कैनएफ की जगह पे क्या यूज़ कर लिया, गेट्स यूज़ कर लिया। और अब आप इसको प्रिंट करवा के देखो, तो प्रिंटिंग में हमने क्या किया, जैसे गुड मॉर्निंग वर्ड लिखा, एंटर प्रेस किया, तो आपकी आउटपुट भी क्या आ गई, गुड मॉर्निंग वर्ड ही आ गई। तो इसमें दो फंक्शंस हो गए, scanf and gets. Scanf multi word को रीड नहीं करता, लेकिन गेट्स एफ गेट्स कर सकता है। This is all about the reading a string. Thank you.